पांच लोग वो भी एक स्कूटी पे तो जूडियों से सौपिंग करके अब बारी है राची वापस जाने का तो मैं कैब बुला के उसमें समान राके निकल जाता हूँ बस स्टैंड की तरफ जहां से मुझे बस मिलेगा राची के लिए तभी मुझे रास्ते में दिखता है ये फैमिली जो एक स्कूटी पे पांच लोग चल रहे हैं इनको अपनी तो नहीं लेकिन अपने बच्चों का ध्यान रखना चाहिए कहीं थोरा मिस हो गया तो पता नहीं क्या हो जाएगा खेर रास्ते में मस्त में टाटे स्टील का प्लांट देखते देखते आ जाता हूँ बस स्टेंड और हाँ जमसेदपूर में इतना गर्मी पर रहा है मानो जान ही निकाल देगा खेर बस का टिकट लेके कुछ खाने का लेकर के मैं बढ़ जाता हूँ बस में और देखने लगता हूँ यह न जा रहा तो कुछ तीन घंटे की सफर के बाद मैं पहुंच जाता हूँ रांची जहाँपे पहुंचते मुझे लग जाती है भूग तो मैं आजाता हूँ गोलगपे के दुकान पे तो गोलगपा खापी के समान को अपने हाथ में ले करके इंतजार कर रहा हूँ अपने पापा का जो मुझे बस इस स्टैंड से घर ले जाने के लिए आ रहे है मानो आप लंदनी क्यों न चले जाओ लेकिन अपना सहर अपना सहर होता है तो कुछ 10 मिनट के इंदिचार के बाद पापा आ जाते हैं उनके साथ इस कुटी पे बैट के मैं निकल जाता हूँ अपनी घर की तरफ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो फटा फट सब्सक्राइब कर दो इस वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं कल बाई बाई